कि अगला question देख लेते हैं अगला question क्या कही रहा है कही रहा है plaster of Parisεις जिसको पी वपी भी बोलते है plaster of Parisका रासायनिक सुत्र है plaster of Paris का रासायनिक सुत्र है तो option no.C is right answer हो जाएगा vit2o the to s4 había?, to help us to or CSO for all to dot h2o यह दोनों इसका राइट हो जाएगा एसे ज्याधा तर आफ्शन में यह आता है तो ध्याद में रखेंगे यह कंद पर कौनसी धातु दरब रूप में पाई जाती है कमड़े के ताप पर कौन सी धातु द्रब रूप में पाई जाती है तो 52 नम्मर का जो राइट अंसर हो जागा वो हो जागा C यानिके मरकड़ी जिसको पाड़ा भी बोलते हैं और इसको इसका सिंबोल है HG अगे कान सी अधातु द्रब रूप में पाई जाती है तो 53 जो इसका राइट अंसर हो जागा ऑप्छन नमर C यानिके ब्रोमिन यह अधातु है जो द्रब रूप में पाई जाती है सबसे परवल ऑक्सी काड़क है तो ध्यान राखेंगे फ्लूरीन फ्लूरीन सबसे परवल ऑक्सी काड़क है वह है फ्लूरीन आगे है उत्कृष्ट गैस हैं किस वर्ग में है तो उत्कृष्ट यानिके अठारवां गुरूप में तो ध्यान रखेंगे प्रियोडिक्टेबल में वर्गूं की संख्या यानिके गुरूप की संख्या 18 होती है जबकि पिरियोड की संख्या आवर्द की संख्या वह साथ होती है ध्यान रखेंगे अप इसको अगला क्वेशन कह रहा है है हेलोजन तत्व किस वर्ग में है तो जैसी इनट गयस है उससे जश्ट पहले हेलोजन तत्व यानिके 17 गुरूप में है हेलोजन तत्व अगला सह कितने पड़काड के होते है तो जो सही हो जाति हैं तीन पड़काड के यानिके ऑप्ष नमबर सी इसका राइट आंसर हो जागा अगे कीला WAY लायइट किसका है तो 59 नंबर का आंसर हैч तो ध्यान रखेंगे पीतल मिश्रिधातु में पाया जाता है पीतल मिश्रिधातु में पाया जाता है तो क्या क्या पायाता है तो यह पर हो जागा कॉपर और जिंग पीतल मिश्रिधातु में क्या पायाता है कॉपर और जिंग अब इसको इस तरह से यह रख सकते हैं पी ता जी यानिके पी से पीतल ता से तामबा यानिके कॉपर और जी से जिंक यानिके पीतल मैं क्या-क्या पयाता है तामबा और जिंक ध्यान रखेंगे आप अगला कह रहा है वायू में कार्बन की मात्रा पाई जाती है तो यहां पे ध्यान रखेंगे अप्शन नमर B यानिके 0.03% इसका राइट अंजर होगा नेक्स्ट आप बर्जिलियस ने जीवन सक्ति का सिध्धान्त कब दिया तो 62 नमबर का राइट अंसर होगा अप्शन नमर C यानिके 1815 में यानिके 1815 में यह सिध्धान दिया था अगे अलकील का सामाने सुत्र होता यानिके अप्शन नमर D यानिके CnH2N पलस 1 चले नेक्स्ट क्वेशन की और देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेशन आवर्ट साड़ने में यानिके पेरेडिक टेबल में आवर्ट तो यानिके पिरियेट्स की संख्यां होती है तो पिरियेट्स की संख्यां होती है जबकि ग्रूप की संख्यां 18 होती है ध्यान रखेंगे आगी है लेंद्नाइट्स में किते हुआ 15 मेंधित ततुँ अगे है आगे है यहे आवर्थोजोर्ण उपाइट आपे वह किसे कहते हैं तो देशुने भाग लिया के लिए कितने देशुने भाग लिया दो 67 नमबर का अंसर हो जागा ऑप्षन नमबर सी यानिके देशुने क्योटो प्रोटोकल सम्मेलन में भाग लिया था अगला कॉशन है चिपको अंदोलन की शुरुआत हुई थी तो वैसे तो भी थी उत्राखंड से लेकिन उत्राखंड उस समय उत्तर परदेश का ही भाग था इसलिए कहीं कहीं उत्तर परदेश भी रहता है वैसे अ करना है नेक्स परकास संस्लेशन की परकेडिया में उपोध पाद की रूप में बनता है यांदि कि एक तुथपाद बनता है उसके बाद जो बनता है उसको उपवतपाद बोलते हैं तो परकास अंसलेसन की परकेरिया में जो उपवतपाद के रूक में बनता है वो है औक्सीजन यानि कि it अप्शन नमबर B इसका right answer होगा 72 का B number right answer हो जागा काफ़ important question ध्यान लखेंगे नेक्स्ट है शरीर की सबसे बड़ी गरंती है तो शरीर की सबसे बड़ी गरंती है यह किर्थ होती है यानिकि यह liver होती है अगे ग्रहनी छोटी आत का डेज भाग है ग्रहनी जो है वो छोटी आत का डेज भाग है तो यानि पर right answer हो जागा option number A यानिके पहला भाग ग्रहनी छोटी आत का पहला भाग है अगे है trachea का व्यास लगभग होता है trachea का व्यास लगभग होता है 75 नंबर का हो जागा अप्षिन remark Susie यानिकेnesday Agara 16 mm होता है ट्रे ग्रहाई कितना हो जाता है सलर मीली ली मीटर 75 का सी निकली वायू में रहती है तो 76 नमपर का रहती है आगे और बीसी का अन्य नाम है तो यहां पर हो जाएगा इरेथ्रो साइट यानिशननमर और मानव भिर्दे में कितने में यानिके कोष्ट होते हैं तो कितने होते हैं तो चार होते हैं धाया अलिंद और नीचे वख निला निले तो धिहान रखेंगे ने अब हिर्दे में कितने वेश में या कोष्ग होती हैं चैंबर होती हैं चार Shake का एलंब्र हो जाएगा सामान इस्तिति में रखते चाप होता है सबने स्थिति किभा सभा самान इस्तिति एव cómo किरियात्म कि काई क्या होजाएगा तो जैगा नेफ्रोन जब कि न्यूरोन यह ब्रेन में प्रेंगा नाहीं का नेश्ट है मूत्र का ऊiegen ना जगा उर्णों को पकाने में साहाय हार्मोन एक फालू को पकाने में साहाय हार्मोन है वह जगा ऑप्शन नमबर डियानी के एथिलीन कि ध्यान रखेंगे के आफ इम्डूरेन कोशन है कहला मस्तिस का सबसे बड़ा भाग सेरी ब्रम तो अधिक मस्तिस भी बोलायाता है तो मस्तिस का सबसे बढ़ागा सेरीवरम या प्रमस्तिस किस मस्तिस का भाग है तो 83 का जो राइट आंसर होगा वह हो जाएगा अग्र मस्तिस कि यानिके option number a right answer हो जाएगा चले next question कर रहा है master गरंथी किस निम्न में है यानिके निम्न में किसी नाम से जाना आता है मास्टर ग्लाइंड के नाम से आना है तो option number c right आंसर हो जागा यानिके picture ग्रंथी यानिके प्यूश घरंथी है एप्षिपर ग्रंथी कोई कि क्या कहा था master कुणै मस्तिस घरंथी के नाम से जाना जाता है город और यहां पर राइट आंसर हो जागा नर्लिंग हार्मोन यानिकि एंड्रोजन के हैं नर्लिंग हार्मोन है नेक्स्ट क्वेशन है पुरूष का सबसे पडमुख जनन अंग है तो आपको बोड एक्जाम में एक प्राग क्वश्चन को ही देखने को मिलेंगे लेकिन मैं यहां काफी इंपोर्टन हंडड़ क्वेशन लेके आये हो और ज्यादातर क्वेशन आपको इनहीं में से देखने को मिल जाएगा चले नेक्स्ट क्वेशन के और भरते हैं तो ध्यान रखेंगे जो पूरुस का तथर्म ओन लने के सायोजन से बन्हित से दिखने सब्सक्राइब को प्रों लिपर आपके-जिकन किस नहीं कर पाते हैं तो यहां रहा है Series का पाचन मनूशिया और कोई बी मांसारी जिव सेलिलोज का पाचन में कर पाते हैं नेक्स्ट माडब में गर्व की अवधी होती है तो यहांपे हो जाएगा 270 डिल यानिके 270 दिल एकला क्वश्टन कहा रहा है ब्रेन हैम्रेज का मुख्य कारण है तो यहांपे 91 का राइट आंसर है अप्शन नेमर सी यानिके हाइपर टेंशन के कारण ही ब्रेन का हैम्रेज होता है नेस्टर पादफ व्रिध्धी हर मॉन है काफी इंबोरेंटें डूरेज है तो जीव्रेलीन को खाजाता है ब्रिद्धी यानिक के अध्या क्वश्चन कराई निमन में दूर ranked निमन में दूरवल अमले है तो 94 नमर्व का जो राइट आंसर हो जाएगा वह जाएगा आप्शन नमर्व डी यानिके एसीटिक एसीटिक एसीट क्योंकि हम लोग जानते हैं एसीटिक एसीट पाया जाता है जिन रखना है अगला है मुकूलन द्वाड़ा अलेंगी चनन निम्न में किसम होता है म के द्यान रखना है जोड़े में दिया हुआ है तो 23 एगर ऐसे भी जोड़े में धिया रहा है तो 46 हो जाएगा तो आप उसको ज़रूर रखेंगे नेश्ट है निम्न में अजयव घटक नहीं है तो 97 का राइट आंसर हो जाएगा option number C यानिके O4 सोड़ी यहापे 97 का हो जाएगा C यानिके पौधे निम्न में अजयव घटक नहीं है तो पौधे अजयव घटक नहीं है जबकि यह जैव घटक है अगे ओजोन का सुत्र है तो ओजोन का सुत्र जैसे कावी जानते हैं क्या हो जाएगा O3 ओजोन का सुत्र क्या होता है O3 बेदाच नह क्यां क्यान परतक नहीं है तो जाता है आनु अन्शिकी का पिता किसे कहा जाता है तो ध्यान रखेंगे और सी राइट अंसर होगा चार्ल्स डार्विन अनु अन्शिकी का पिता कहा जाता है चार्ल्स डार्विन को तो दोस्तों यहां पर हम लोगों ने मोस्ट इंपोर्टेंट हंड्रेड अब्जेक्टिफ साइन्स का कवर की हैं और आज के बोर्ड एक्जाम में आपको इन ही मैं से यह अब्जेक्टिफ्स देखने को मिल जाएगा तो आप उसको जरूर ध्यान से देख लेंगे सारा क्वेस्टन्स को एक दुबार और अगर वी